नमस्कार, मैं हूं Rakesh Kumar Singh, India news digital में आपका स्वागत है। जी हां, हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में Lalu Prasad Yadav की। Lalu Prasad Yadav जिस तरह से हाल के दिनों में सक्रिय हैं और इंडिया जो कि विपक्षी दलों का गठबंधन बना है, जो कि 2024 में मोदी के खिलाफ जो गठबंधन है उसका नाम है, और इसको लेकर जो दो बैठकें हैं वो हो चुकी हैं। पहली बैठक जो है पटना में और दूसरी बैठक जो बैठक हुई थी और उस बैठक में आपने देखा था कि उस बैठक में किस तरह से बैठक को ये कहा गया कि अब जो है पूरी रूप और रूपरेखा और रणनीति जो है ये तय कर ली गई है कि 2024 में आखिरकार इंडिया किस तरह का होगा। और इसको लेकर सबसे बड़ा सवाल तब उठा था जब इस बैठक के प्रेस कॉन्फ्रेंस में Lalu Prasad Yadav और नीतीश कुमार उससे पहले ही जो है वो पटना के लिए निकल चुके थे। अब जो खबरें आ रही हैं वो Lalu Prasad Yadav के लिए शुभ संकेत नहीं है। और चुनाव सूत्र बता रहे हैं कि चुनाव से पहलू पहले जो हैं लालू यादव क्या जेल जा सकते हैं, जमानत के खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। और चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद को झारखंड उच्च न्यायालय ने 22 अप्रैल 2022 को जमानत पर रिहा किया था और उन्हें खराब स्वास्थ्य के कारण कोर्ट से बेल मिली है। लेकिन अब जो है कि चारा घोटाला में Lalu Prasad Yadav की जमानत रद्द करने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई है और इस मामले में 25 अगस्त को सुनवाई होगी। सीबीआई की ओर से इस पर जल्द जो है सुनवाई करने की मांग रखी गई थी। आपको ये जानना जरूरी है कि लालू को हाई कोर्ट जमानत से जमानत मिली है और इसके खिलाफ ही सुनवाई के लिए सीबीआई की अर्जी सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकार कर लिया है। तो Lalu Prasad Yadav जिस तरह से हाल में सक्रिय रहे, जिस तरह से उनका बयान भी काफ़ी सुर्खियां बटोरता रहा है, अब सर्वोच्च न्यायालय इस पूरे मसले को लेकर सुनवाई करने जा रहा है Lalu Prasad Yadav पर। तो Lalu Prasad Yadav पर एक बार फिर अगर बेल खारिज किया जाता है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, तो Lalu Prasad Yadav जो हैं जेल के अंदर होंगे। तो ये साफ दिखाता है कि आने वाले समय में Lalu Prasad Yadav की मुश्किलें बढ़ सकती हैं।